आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Redmi Note 5 Pro के Bootleggers Rom के बारे में। 5.2 Stable Premium Mod है जो कि अरिजीत शाह की तरफ से आता है। हालांकि ये जो बिल्ड पहले आया था, इसका जो फर्स्ट अगर हम बात करिए तो मोड है जो कि अभी बनाया गया है, लेकिन पहले जो था वो एक साल पहले करीब Review किया था, तो उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, क्योंकि कस्टमाइजेशन के मामले में तो सिमिलर रहेगा सारी चीज़ें, तो इसलिए उस पर आप देख लेना, क्योंकि इस पर अगर बताने लगा तो ये वीडियो भी करीब ट्वेंटी मिनट पहुँच जाएगी, इसलिए उससे छोटा ही रखना चाहता हूँ। और यहाँ पे जो ऐड हुए हैं न्यू, यहाँ पे चेंजेस किए हुई, जैसे कि सिक्योरिटी पैच अपडेट किया गया लेटेस्ट बिल्कुल, तो ये सारी चीज़ें हैं। और भी काफ़ी सारे एप्लीकेशन ऐड किए गए हैं इसके अंदर में। तो रोम का साइज़ भी थोड़ा बड़ा है, जिसके बारे में आगे बताऊँगा, इंस्टॉलेशन भी समझा दूंगा, लेकिन इसके अंदर ऐसा क्या क्या चीज़ें हैं जो कि ऐड की गई हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा, और बैटरी बैकअप एंड गेमिंग कैसी है उसके बारे में भी बताने वाला। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। तो जैसा कि अबाउट फ़ोन के अंदर Bootleggers का ये 5.2 Stable Premium Mod है जो कि अरिजीत शाह की तरफ से आता है, अनऑफिशियल बिल्ड है और एंड्रॉयड वर्जन 10 है और सिक्योरिटी पैच बिल्कुल लेटेस्ट 5 December 2021 की देखने को मिल जाती है। यहाँ पे कर्नल इसके अंदर आपको डीगल का वर्जन 13 देखने को मिल जाएगा और ये एक Overclocked Kernel है, तो आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ सी पी यू जेड के अंदर में, तो आप देख सकते हो ये जो है ओवरक्लॉक्ड है। और अब बात करते हैं स्टेटस बार के बारे में। तो स्टेटस बार के अंदर हालांकि आपको टाइल्स तो सारी सिमिलर मिलेगी, लेकिन इसके अंदर आप एक्स्ट्रा टाइल्स भी ऐड कर सकते हो, जिसके बारे में आगे आपको बताऊंगा। यहाँ पे जैसे कि Xiaomi पार्ट्स के टाइल काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं, जिसमें स्क्रीन रिकॉर्डर भी आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दो दो स्क्रीन रिकॉर्डर मिल जाते हैं और थ्री डॉट पर कॉलम एंड रो की सेटिंग्स मिल जाएगी, एफ पी एस इन्फो भी है। तो सबसे पहले एक स्क्रीन रिकॉर्डर मैं यहाँ पे स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ कि इसकी परफॉर्मेंस हमें कैसी मिलने वाली है। यहाँ पे तो परमिशन मैं दे देता हूँ यहाँ पे सिंपली, और उसके बाद स्टार्ट करके आपको ये दिखाता हूँ कि इसके अंदर लैग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो अब जैसे कि ये स्टार्ट हो चुका है, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एनिमेशन लैग हल्का देखने को यहाँ पे मिल जा रहा है। वहीं इसके अंदर एक और स्क्रीन रिकॉर्डर बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर मिल जाता है जो कि ऑक्सीजनस वाला है, तो इसको भी हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर हमें जो है किस तरीके से परफॉर्मेंस मिलती है। तो अगर मैं इन दोनों से बात बात करूँ तो यहाँ पे ऑक्सीजन वाला थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है, इसके अंदर एनिमेशन लैग ना के बराबर ही है, काफ़ी कम है। और सेटिंग्स भी आप देखोगे बिट रेट ट्वेंटी बिट रेट जो है twenty four M B P S तक है, बाकी सिक्सटी एफ पी एस पे आप रिकॉर्ड कर पाओगे। और वॉल्यूम पैनल आपका कुछ इस तरीके से रहने वाला है, एक्सपेंड हो जाता है। पावर मेन्यू के अंदर रिस्टार्ट पे एडवांस रिस्टार्ट आपको मिल जाएगा। और ऐप ओपनिंग के अंदर भी फिलहाल मुझे कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं मिली, काफ़ी फास्ट है और बिल्कुल स्मूथ ओपन हो रहा है। और इसके अंदर आप देख सकते हो रिसेंट बिल्कुल ये, क्योंकि इसके अंदर आपको वन प्लस का लॉन्चर मिल जाता है, दो लॉन्चर है, और यहाँ पे split screen, app info, kill app, ये सब जो है आप कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको एक ये जैसे कि मिल जाएगा। और यहाँ पे विजेट्स में जाओगे तो विजेट्स में एंड्रॉयड ट्वेल्व की भी क्लॉक्स ऐड की गई हैं। और सेटिंग्स के मामले में हालांकि सिमिलर सेटिंग्स रहेगी, लेकिन इसके अंदर जो आइकन पैक है काफ़ी ज़्यादा ऐड किए गए हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो आइकन पैक जो है काफ़ी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। अलग अलग डिवाइस के जो है यहाँ पे आइकन पैक देखने को मिलने वाले हैं, ओरिजिन हो या फिर वन वन यू आई हो।
ऑक्सीजन ओएस हो, सभी जो है आइकन पैक मिल जाते हैं यहाँ पे जिनका आप यूज़ कर पाओगे। तो फिलहाल हम बात करते हैं यहाँ पे इसके नेक्स्ट जो कि कैमरे के बारे में। तो कैमरा इसके अंदर डिफ़ॉल्ट दो मिलता है, एक तो आपका हो गया MIUI वाला कैमरा जो कि ये है MIUI का कैमरा, हालांकि इसके अंदर पोर्ट्रेट मोड आपको नहीं मिलता और डिवाइस वाटर मार्क ये भी आपका काम नहीं करता। तो यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड का भी ऑप्शन नहीं है जैसे देख सकते हो, लेकिन पैनोरमा मोड ये भी जो है आपका बग रहेगा, तो इसके अंदर भी आपको प्रॉब्लम मिल जाती है। वहीं वीडियो क्वालिटी की बात करें तो वीडियो क्वालिटी आपको यहाँ पे इसके अंदर टेन एट्टी थर्टी एफ तक मिल जाती है। और दूसरा डिफ़ॉल्ट कैमरा आसूस वाला है जिसके अंदर आप यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, पोर्ट पिक्चर क्लिक कर सकते हो, पोर्ट्रेट मोड तो नहीं है लेकिन पिक्चर क्लिक कर पाओगे, वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। इसके अंदर जो स्लो मोशन वाला दिया है वो काम नहीं करेगा। बाकी वीडियो क्वालिटी दिखा दो तो यहाँ पे टेन एटी तक आप कर पाओगे, फोर के तो फिलहाल काम नहीं करेगा, बाकी टेन एटी तक आप रिकॉर्ड कर पाओगे। और यहाँ पे आपका साइड में जैसे कि लास्ट में देखोगे तो यहाँ पे स्लो मोशन भी दिया गया है और यहाँ से आप जो है यहाँ पे जूम जो है कंट्रोल कर पाओगे। तो स्लो मोशन काम नहीं करेगा। बाकी जी कैम इंस्टॉल कर लेना क्योंकि इसके अंदर आप पोर्ट्रेट मोड पिक्चर हो, वीडियो रिकॉर्डिंग और आराम से कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के। और एप्लीकेशन देखोगे तो यहाँ पे जेटी वाला फाइल मैनेजर आपको इसके अंदर मिल जाएगा, एक्स्ट्रा जो ऐड किया गया है। और दूसरा वाला फाइल आपका नॉर्मल जो डिफ़ॉल्ट मिलता है वो हो गया, एफ एम इसके अंदर आप यूज़ कर पाओगे। एंड गैलरी भी एक नॉर्मल है, बाकी यहाँ पे MIUI की दूसरी गैलरी आपको देखने को मिल जाएगी जो कि इसके अंदर इंस्टॉल की गई है। हालांकि ये लेटेस्ट गैलरी नहीं है, इसका मोड का भी वीडियो बनाया था। अगर एस पी रोम पे आपको MIUI गैलरी इंस्टॉल करना है तो वीडियो भी आपको फ़िलहाल में याद रहेगा तो आई बटन पे दे दूँगा। और यहाँ पे आपका ओके गूगल की अगर हम बात करें तो ओके गूगल का बग रहेगा, ये काम नहीं कर रहा है। एंड इसके अंदर आई मैनेजर भी ऐड किया गया है, आई मैनेजर वीवो का है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे स्कैन कर सकते हो, ये काम कर रहा है, तो ये बिल्कुल वर्किंग है। तो ये सभी जो मोड एप्लीकेशन एस पी में काम करे, तो इनके अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना, तो वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएगी अलग से इनकी। और मिक्स फाइल भी दिया गया है और म्यूजिक एक ये वाला है जो कि आपका कलर ओएस का म्यूजिक है, इसके अंदर आपको मिल जाता है, ये भी मोड ऐप ऐड किया गया है। और फिर यहाँ पे दूसरा फोनोग्राफ का म्यूज़िक है, बाकी तो आइकन पैक आप देख सकते हो। लेकिन ये क्विक जो टाइल्स दिया गया है, तो अब इससे क्या होगा कि आप यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी टाइल्स ऐड कर सकते हो अपने स्टेटस बार पे। तो अगर इनमें से कुछ कोई चाहिए या फिर कस्टम बनाना चाहते हो तो कस्टम के लिए भी दिया गया है। जैसे कि मैं ये कभी ऐड किया तो आपको दिखा दूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिकॉर्ड वीडियो जो है फिलहाल यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल रहा आ चुका है। तो यहाँ से इस तरीके से टाइल्स भी आप ऐड कर पाओगे, कस्टम ऐप भी चाहो तो ऐड कर सकते हो टाइल्स पे। और इसके अंदर Bootleggers का ही सीसू वॉल्स भी मिल जाता है, यानी कि वॉलपेपर ऐप भी दिया गया था। आप इसके वॉलपेपर ऐप से जो है वॉलपेपर्स भी डाउनलोड करके अप्लाई क्या हो तो कर सकते हो। एंड प्ले स्टोर की बात करें तो प्ले स्टोर आपका बिल्कुल भी सर्टिफाइड नहीं रहेगा, तो इसके लिए आपको रूट करना पड़ेगा। उसके बाद मैसेज हाइड करके ही आपको यहाँ पे सर्टिफाइड करके बैंकिंग ऐप यूज़ करना पड़ेगा, जिसकी वीडियो आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कॉलिंग की बात करें तो वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल वर्किंग रहेगा, Bluetooth audio media and calling दोनों पे ही काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी मिल जाता है इसके अंदर में। बाकी वाईफाई कॉलिंग के लिए काफ़ी लोग पूछते हैं, तो फिलहाल वो काम नहीं करेगा इसके अंदर में, वाईफाई कॉलिंग काम नहीं करने वाला। और अगर हम सेटिंग्स की बात करें तो सेटिंग में ज़्यादा यहाँ पे डिटेल्स में नहीं बताऊंगा क्योंकि ऑलरेडी एक फुल Review आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन पे, तो देख लेना। लेकिन यहाँ पे नेटवर्क इंटरनेट के अंदर wifi plus hotspot same time पे काम कर रहा है, कास्ट वर्किंग है कनेक्टेड डिवाइस के अंदर यहाँ पे।
और ऐप्स एंड नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट ऐप्स में जाके यहाँ पे होम ऐप दिखा दूँ, जो कि लॉन्चर आप देख सकते हो। यहाँ पे एक तो डिफ़ॉल्ट सिसु मिल ही जाता है इसके अंदर, जो इसका Bootleggers Rom का है, तो इसके मिसलेनस में तो फिलहाल नहीं, लेकिन अगर आप इसके ऐप ड्रॉयर में जाओगे तो यहाँ पे हिडन एंड प्रोटेक्टेड ऐप मिल जाता है, तो यहाँ से आप हाइड कर सकते हो, ऐप लॉक लगा पाओगे। एंड दूसरा लॉन्चर जो कि यहाँ पे ऐड किया गया अरिजीत शाह की तरफ से वन प्लस लॉन्चर, तो ये तो ऑलरेडी आपको बता ही दिया उसके बारे में। तो आपको मिल जाते दो लॉन्चर। एंड इसका Bootleggers की पूरी कस्टमाइजेशन अगर आप देखो तो सेम ही रहने वाली, यहाँ पे कोई चेंज नहीं, तो उस वीडियो पे आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। यहाँ पे फिलहाल जेस्चर की बात करें तो जेस्चर आप यहाँ से जो है आराम से इनेबल एंड डिसेबल कर पाओगे। बटन अगर आप यूज़ करते हो तो बटन भी यूज़ कर पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आती है। ये फिलहाल आपका काम कर रहा है। हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, डाटा यूजर्स इसके अंदर नहीं है तो आप आपका वो शो नहीं करने वाला है, कहीं भी सेटिंग में नहीं मिलेगा। बाकी थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट अच्छे से काम करे, लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी मिल जाता। बाकी पूरी कस्टमाइजेशन आप उस पर देख लेना। बैटरी की सेटिंग में भी कोई चेंज नहीं, लेकिन बैटरी की अगर हम बात करें तो टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद सेवेंटी परसेंट बैटरी हमें इसके अंदर देखने को मिली है, जो कि ओवरक्लॉक्ड है तो थोड़ी सी कम ही है वैसे तो। और जैसे कि अब चलते हैं इसके डिस्प्ले के अंदर में, तो डिस्प्ले के अंदर भी वैसे कोई चेंज नहीं है। स्टाइल एंड वॉलपेपर्स के अंदर काफ़ी स्टाइल इसके अंदर मिलते हैं। क्लॉक स्टाइल हालांकि पहले ही वाले सभी हैं, और वॉलपेपर में भी वैसे कोई चेंज नहीं है। एंड लॉक स्क्रीन के अंदर आप यहाँ पे ऑलवेज ऑन यूज़ कर पाओगे, काम कर रहा है। टैप टू बैक भी, वही साउंड के अंदर भी ऐसे कोई चेंजेस नहीं मिलती। लेकिन सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फिंगरप्रिंट आपको मिलेगा, जो कि कुछ इस तरीके से काम कर रहा है जैसे कि Android 10 के कस्टम रोम में हमारे काम कर रहा था पहले, कि तो लॉक करते तुरंत टाइप करोगे अनलॉक नहीं होता, बाकी उसके बाद ये काम करता है अच्छे से। तो उसी तरीके से बाकी सेटिंग्स में भी ऐसी कोई चेंज नहीं मिलता है यहाँ पे। तो ये फिलहाल आपका सिर्फ यही मिलने वाला है। और यहाँ पे सिक्योरिटी में जैसे दिखा दूँ तो ये नॉट इनक्रिप्टेड है। और यहाँ पे डिजिटल वेलबिंग शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैं निक जी ऐप का कोर वाला फ्लश क्यों, इसलिए उस पर नहीं शो कर रहा है। बाकी Xiaomi पार्ट्स के अंदर अगर हम यहाँ पे चलते हैं तो Xiaomi पार्ट्स में एम आई साउंड एनहेंसर तो काम नहीं कर रहा है, एफ पी एस इन्फो दिया गया है, ये सब यूज़ कर पाओगे। नीचे फिट ब्राइटनेस के लिए दिया गया है। सिस्टम के अंदर कुछ भी नहीं है, खाली है। बाकी अगर हम बात करें एंटूटू स्कोर की तो one lakh sixty seven thousand seven hundred seventy seven है, जो कि काफ़ी अच्छा स्कोर है, ओवरक्लॉक्ड है, स्कोर आपको अच्छा मिल जाता है। अब बात करें इंस्टॉलेशन की तो आप रोम डाउनलोड कर लेना Bootleggers की, लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। रोम का साइज़ आप देख ही सकते हो डेढ़ जी बी के करीब है, वह जबकि वनीला बिल्ड है, इसके अंदर इतने सारे एप्लीकेशन ऐड हुए हैं, इसकी वजह से साइज़ काफ़ी बड़ा है। बाकी निक जी ऐप का कोर कर लेना, या फिर बाकी अगर आप करना चाहो बेसिक या इनसे ऊपर तो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। बाकी रिकवरी पे आने के बाद आपको क्या करना है, वाइप पे आके Dalvik cache system vendor data simply इन पांचों को सेलेक्ट करना है। इन यहाँ पे स्वाइप टू वाइप कर देना, मैं नहीं कर रहा सिर्फ समझा रहा हूँ, तो इस तरीके से वाइप कर देना। उसके बाद अपने इंस्टॉल पे जाकर अपने उस फोल्डर पे जाना जहाँ आप रोम रखे हो, सिंपली रोम को सेलेक्ट करना है और रोम को फ्लश कर देना है। रोम फ्लश हो जाए तो सिंपली लेफ्ट साइड में वाइप कैच आएगा तो वाइप कैच कर देना। उसके बाद वापस बैक करना है, अपने इंस्टॉल पे जाना है एंड निक जी ऐप को अपने फ्लश कर लेना है सिंपली। और इसके फ्लश होने के बाद आपको सिंपली इस पर भी वाइप कैच करना है और राइट साइड में रिबूट सिस्टम होगा, सिंपली रिबूट सिस्टम पे क्लिक करके रिबूट कर लेना। तो ईजी है इंस्टॉलेशन, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी यहाँ पे आपको दिखा दूँ एक चीज़ और, जो कि यहाँ पे डार्क एलेक्सर का ही बूट एनिमेशन ऐड किया गया था, बूट एनिमेशन मिल जाएगा आपको इसके अंदर। बाकी आपका फ़ोन ऑन हो जाए तो सिंपली अपना सेटअप कंप्लीट कर लेना। निक जी पे तो सेटअप नहीं आएगा।
तो बस इतना ही था, इंस्टॉलेशन ईजी है। बाकी ग्राफिक की बात करें तो स्मूथ पे 90% अनलॉक मिलेगा, बैलेंस पे हाई है और एचडी पे हाई तक मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलेंगे। और परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो हालांकि परफॉर्मेंस ज़रूर आपको अच्छी मिल जाती है गेमिंग के मामले में, यहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस के साथ है, ख़राब में यहाँ पे बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलने वाला है। बैटरी थोड़ी सी ज़रूर डाउन है, तो अगर आप चाहो तो नॉन ओसी कर्नल भी यहाँ पे फ्लश कर सकते हो। बाकी ओवरक्लॉक के साथ आपको लेकिन परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाएगी। और काफ़ी लोग डाटा यूजर्स के बारे में पूछते हैं कि डाटा यूजर्स शो करता है, काम करता है कि नहीं, तो इसके अंदर डाटा यूजर्स का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिला, ना ही स्टेटस बार पे यहाँ पे कुछ भी हमें देखने को यहाँ पे मिलने वाला। डाटा यूजर्स शो नहीं करेगा यानी कि। और आप बाकी जो इसका ओरिजिनल है वीडियो वो आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, उसके अंदर फुल Review किया हुआ है तो उसके अंदर आपको पता चल जाएगा। लेकिन इस मोड में जो एक्स्ट्रा ऐड हुए थे उनके बारे में आपको इसमें बता दिया, और परफॉर्मेंस बैटरी कैसी इसकी वो सारी चीज़ें आपको बता दिया। बाकी पहले वाले में आपको पता चल जाएगा उसके बारे में कि कैसा था पहले, लेकिन यहाँ पे क्या कुछ चेंज हुआ वो भी आपको पता चल जाएगा, जिसकी जो कि आपको इस वीडियो में तो बता ही दिया हूँ, लेकिन उस वीडियो में क्या क्या है कस्टमाइजेशन वो आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन पे आपको दे दूंगा और आई बटन पे भी। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर। बाकी कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.